हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चैनल शेय बजार वितायुश और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे 25 नमंबर की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में धर्माज क्रॉप यूनिपार्स इंडिया एंबो एग्रिटेक बाहेती रीक साइकलिंग और एक न को जरूर सबस्क्राइब कर लीजिएगा तो सबसे में बात करें सिर्फ मेंन लाइन आइपयो उसके बारे मैं थे भी उतर और दोपनने वाले नमंबर 24 napos इंडिया ये बात ध्यान रखे आज इस इशू का एंकर बुक जो है वो उपन हुआ है 25 तारी के आज और आज दोस्तों इसका एंकर बुक उपन हुआ है आज क्यों उपन हुआ अगर इसके आसपास भी लेगे तो मात्र 200 करोड का ये इशू बचने वाला है तो undoubtedly allotment बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर ये इशू बढ़िया रहा तो BAC, NAC दोनों पर ये लिस्ट होगा और कुलमला के एक lot के अंदर आपको 60 shares जो है वो मिलने वाले हैं अब यहाँ पर औ और बात करेंगे आगे बट सब्सक्राइब सारे IPO उसको इक बार चेक कर लेते फिर ग्रे मार्केट भी एक साथ चेक करेंगे तो जो अगला इशू है वो है यूनिपार्ट इंडिया IPO उनिपार्ट इंडिया IPO जो है वो भी आपको ओपन होता हुआ देखने को मिलने वाला है 548 से 577 रुपीज का प्राइस बेंड आ गया है तो प्राइस बेंड निकल के आ चुका है और 548 से 577 रुपे का प्राइस बेंड है 10 रुपे की face value है 835 करोड का ये इशू है और पूरा का पूरा क्या है OFS है offer for sale है तो ये बात भी बहुत एहम है BSE NSE दोनों पर ये list होने व price brand भी आप सोच रहे होंगे कि जादा है पर कितनी gray market है वो अभी हमको पता चली जाएगी अब यह IP जो है वो आज से open हो है तीस नवंबर तक open रहेगा आज open है फिर ट्वेंटेजी ट्वेंटेसेवन को तो हॉलिड है उसके बाद 28, 29, 30 तो उसको मिला के चार दिन दोस्तों जो है वो इशू open रहेगा और अगर आगे देखे तो दसुर रुपे की face value है 9.42 करोड का इशू है नहीं बहुत चोड़ा इशू यह भी है NAC SME पर लिस्ट होगा और कुल मिला के 4000 का lot size है अभी तक क्या अगर subscription के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों जो इशू है वो fully subscribe तो हो ही गया है retail category ने टू टाइमस भर दिया है NIS ने 0.08 टाइमस चले ठीक है first है तो ज्या को offer किया गए 50-50% of the issue अब बात करते हैं next SME IPO के बारे में अगला दोस्तों जो इशू है वो है बाहती recycling industries बाहती recycling industries IPO भी उपन रहे वाला है 28 of November से 30 November तक ये इशू उपन रहेगा again ये भी एक SME इशू है 45 रुपे का price band है 10 रुपे की face value है 12 करोड के आसपस का ये इशू आप को open होता हुआ देखने को मुलेगा इसके बार में हम बात करेंगे कल detail वीडियो के अंदर तो इसका वीडियो जो है वो कल आएगा आज आने वाला है दोस्तों जो आज आई प्यो उपन हुआ है और उसके संडे को आएगा IPO जो है यूनिपार्ट इंडिया का उसके बार में ह संडे को उसका वीडियो आएगा तो लगातर यहाँ पर आपको चानल पर वीडियो मिलते रहेंगे जस्ट आपको नोर्टिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखना है ताकि आपको सबसे पहले नोर्टिफिकेशन मिल सके अब आखरी SME IPO जो बचा है जो कल बंद हो गया था वो है फ्रेंट्स एम्बो एग्रिटेक अब एम्बो एग्रिटेक IPO जो कल आखरी दिन था इस IPO का आई तिंक जितना सब्सक्रिप्शन मासिब निकल क्या है बहतरीन है और यह इशू बढ़िया करता हुआ नजर आना चाहिए 30 रुपे का प्राइस बेंड था 10.20 करूर का इ important होने वाले है जिन लोगों ने भी इस issue के अंदर पैसा लगा है 29 नमंबर को आपको पता चल जाएगा कि आपको IPO मिला है या नहीं मिला है अलोट्मेंट चांसे कल भी जसमें बता है कि बहुत मुश्किल है जिस प्रकार का अलोट्मेंट निकल क्या है उसके हिसाब से उसके बढ़िया हुई because यह तो देखिये pure luck होता है lottery का मतलब होता है कि अगर आपका luck बढ़िया है तो आपको मिल जाएगी नहीं मिला तो ठीक है उसी प्रकार से यह issue मिलेगा 350 में से एक जने को और 36.75 times massive पैसा जो है वो आता हुआ देखने को मिला company मांग रहे थी मात्र 10 करोड क अस-पास company के पास आ गए more than 3,3,6,7 करोड तो अपने आप में देखिये issue ने massive पैसा पैस पैसा दोस्तों आपर मिला है एक तगड़ा response मिला है तो देखना पड़ेगा किस प्रकार से listing होती है बट जिन लोगों नहीं भी लगा है यह चिंता से अपमुक्त हो जाएए कि आप अच्छा ही मुनाफ़ा और होना चाहिए इतना subscription निकल किया है तो एक obviously बात निकल किया आती है अब कितना grey market है यह हम देख लेते हैं अब दूस्तों basically दो जगह है grey market की तो दोनों जगह का हम grey market चेक कर लेते हैं इधर Uniparch इंडिया की जो grey market open हुई है वो 87 रुपीज दिखा बाहती recycling की 9 रुपे ग्री मार्केट है यानि 20% तक का return मिल सकता है धर्माज crop guard की 55 रुपे ग्री मार्केट है यानि 23% तक का return मिल सकता है प्रितिका engineering की जो grey market है वो 7 रुपे है यानि आपको 24-25% तक का मुनाफ़ा मिल सकता है MO AgriTech की 14 रुपीज है current grey market यानि 46-47% current मिल सकता है तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर grey market है दूसरे जगा करें हम grey market चेक करें तो दोस्तों यहाँ पर जो अभी latest update निकल के आया है at 1 p.m. वो जो update हुआ था वो दोस्तों करीबन 7.5 बज़े 8 बज़े के आसपास का था और Un Unipart का 11 बज़े का था तो यहाँ पर जब एक बज़ी है और जो update निकल के आया है तो इनकी according grey market है Uniparts इंडिया की 148 रुपीज एक massive वहाँ पर कितनी थी वहाँ पर थी दोस्तों 87 यहाँ पर है 148 तो बहुत बड़ा जब यहाँ पर grey market में आता हुआ नजर आ रहा है 148 Definitely यहाँ तो जो है grey market में आपको बड़िया जंप दिख रहा है और इसके मुताबए धर्माज crop guard तो undoubtedly बहुत तगड़ा issue हो सकता है because अगर grey market इतनी solid है तो बिलकुल subscription भी आपको सभाविक सी बात है जो है वो आता हुआ नजर आएगा तो बिलकुल यहाँ पर तो grey market बड़िय और अगर इससे प्रकार से रहती तो यह दोनों issue जो है वो बड़िया करते होगे देखने को मिलेंगे और Uniparts India बली OFS है बली price थोड़ी से हाई है उसके बावजूद भी बड़िया कर जाएगा जिस प्रकार से दिख रहा है तो इस वीडियो में इतना ही था बाकी आपके सा को सब्सक्राइब कर दिना थैंक यू फ्रेंड फर वाचिं इस वीडियो